हाई इडिवन आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पर विलकम है आज किस इंपॉर्टन क्लास में हम जो कोश्चन डिस्कस करने वाले हैं याना सिर्फ यूजेसी नेट के एक्जाम के लिए इंपॉर्टन्ट है इसके अलबा उर्दू के जो दूसरे एक्जाम से चाहे वह करें चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा साथे साथ में आफ मारे टेलिग्राम चैनल को जोईन करना चाहते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलिग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा वहां से सीधे आफ मारे टेलिग्राम चैनल को जोईन कर सकते हैं और अपने एक्जाम की शांदार प्रिप्रेशन कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज की इंपॉर्टन क्लास आज किस क्लास का हमारा पहला कोशन है जेल में से दो जुम्रे सही हैं और दो गलत बसूद हुसें खाह मकदमा तारिफ जबान अर्दू अब्दुलकदर सर्वरी जबान और इल्म जबान मुहिद इनकादर जोर अर्दू जबान व लिसानियात नसीर दिन खाश्वी अर्दू की कहानी सही जुम्रों की निशान दही कीजिए तो लोट कर लीजिएगा इस कोश ये बनता है उर्दू जबान व लिसानियात ये किसकी किताब है और इसी किसास आपने उर्दू की कहानी ये किसकी किताब है तो नोट कर लीजिएगा उर्दू जबान व लिसानियात के मुसनिफ हैं गोपी चंद नारंग आप नोट कर लीजिएगा अर्दू की कहानी के मु एतशाम हुसेन, सेयद, एतशाम हुसेन जो है, इसके मसन्निफे नोट कर लिजएगा, क्लिर अभी को, चलिए, अब हम लोग बढ़ते हैं सीरे निक्स कोशन की तरफ, जेल में दो जुम्रे शेर की हैसिये से सही हैं और दो घलत हैं, सही जुम्रों की निशान दही कीजिए, ब दो जुम्रे हैं जो की करेक्ट हैं, और दो जुम्रे जो की इन करेक्ट हैं, तो इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा, आप सब मोड कर लिजएगा, हमारा थार्ड आप्शन जो है, वो करेक्ट हो जाएगा, यानि आपका दूसरा जुम्रा सही है, और साथ ही साथ में तीसरा जुम्रा है वो भी आपका करेक्टर है दूसरे जुम्रे में जो शेर है इससे तवियत ने जीस्त का मज़ा पाया दर्द की दवा पाई दर्द दर्द ला दवा पाया ये किसका शेर है तो आपका जवाब हो जाएगा गालिब ये किसका शेर है गालिब का ऐसे ही तीसरे जुम्रे में जो शेर है वो भी किसका शेर है वो भी गालिब का यानि ये दोनों ही अशार किसके हैं गालिब के आप नोट कर लिएगा क्लियर सभी को क्लियर है अब यहां पर देखें अगर आप पहले जुम्रे को देखेंगे दिल कहां कि गुम कीजी हमने मुद्ध आप आया ये दूसरा मिस्तरा है इसका पहला मिस्तरा है कहते हो न देंगे हम दिल गर पड़ा को आया ये इसका पहला मिस्तरा है ऐसे ही जो चौथा आपका है चौथे में देखे साथगी वो पुरुकारी बे खुदी वो खुश्यारी खुसन को तगाफल में जुरत आजमा पाया ये मुकमल शेयर है और सही है हासे लिए कि यहां पे जितने भी अशार ये सभी किसके हैं मर्जा गालिब के हैं गालिब के बारे में मुक्तसरन हम लोग समझते हैं तो गालिब की बारे में गालिब वही हैं जिनके दो तखलूस हैं एक है पहले असद बाद में गालिब तो गालिब की सने विलादत और सने फाद जल्डी से रिवायस करवा दीगी आपके वालत का नाम क्या है ये भी आप मुझे बता दीजिए गालिब के खतूत के पहले मजमुए का नाम क्या है और साथे साथ में दूसरे मजमुए का नाम क्या है तो पहले एहन चीज गालिब की पैदाईश हुई है 1797 में आगरा में आप रोट कर लिजेगा 1869 में देहली में आपकी आपकी उफात हुई है आपके वालत का नाम क्या है तो नोट कर लिजेगा अब्दूल्ला बे क्लिर समी को आपके खुतूत के पहले मजमुए का नाम क्या है तो वो है ओध हिंदी जो है आपके खुतूत का पहला मजमुआ है और दूसरा मजमुआ कौन सा है तो वो है अर्दूय मौला नोट के लिजिएगा गालिब ने अपने खुतूत में दारुसरूर के नाम से किस जगह को याद किया है दारुसरूर के नाम से तो आपका जवाब हो जाएगा रामपुर इसी के साथ साथ एक्जाम में पूछा गया कोशन गालिब ने पेंशन की बहाली के लिए कहां का सफर किया तो आपका जवाब हो जाएगा कलकता नोट कर लीजिएगा क्लेर समी को चली अब हम लोग बढ़ते हैं सीधे नेक्स कोश्चन की तरफ किताब और मुसन्निफ के सही जोड की निशान दही कीजिए तो इस कोश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा आप सम मुझे बतला देगा मुसन्निफिन के नामों को गड़ देखें शंक्षुर रह्मान फारुकी हैं सज्जाज जहीर हैं नियास वत्हपूरी हैं मौलाना खाली है तो इस स्वाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा फूर्थ आप्शन जो है करेक्टर हो जाएगा यानि उसूल फार्सी ये किसी किताब है तो ये मौलाना खाली की है ऐसे लिगारिस्ता के मुसन्निफ कों है नियास फत्हपूरी है पिखला नीलम के हैं सज्जाज जहीर गुरूज आहंग और बयान के मुसन्निफ कों है शम्ष रह्मान फारुकी किलिर सभी को शम्ष रह्मान फारुकी चले कुछ किताब हैं और भी मैं आपसे कुछता हूँ अहम है गैसे किताब है तफ्हीम गालिब तफ्हीम गालिब के मुसन्निफ कों है आप मुझे बतलाएंगे इसी के साथ साथ में दिक्रे हाफिज दिक्रे हाफिज के मुसन्निफ कों है जवाब देने के आप कोशिश करेंगे ऐसे किताब है इन्तिकादियात इंतिकादियाद के मसन्निफ कोन है आप मुझे बताएंगे इंतिकादियाद के मसन्निफ कोन है आप मुझे बताएंगे ऐसे ही शवाहिद अलहाम शवाहिद अलहाम के मसन्निफ कोन है आप मुझे जवाब देजी तो पहले हम चीज़ तफ्हीम गालिब के मसन्निफ कोन है तो आपका जवाब हो जाएगा शम्शुर रह्मान फारुकी दिक्र हाफिस के मसन्निफ कोन है तो सज्जाज जहीर इंतिकादियात के मसन्निफ कोन है तो नियास फत्हपूरी और शवाहिद निल्हाम के मसन्नित कोन है मौलाना हाली नोट में लिजएगा क्लियर है सबी को चली अगला कुशन देखिए दर्जल में से दो जुम्रे सही हैं और दो गलत हैं पहला सुम्रा है तरक्य पसंद अदबी तहरीक की पहले कॉनफरेंस रिफाह आम कल्व लकनों में हुई दूसरा है तरक्य पसंद अदबी तहरीक की बाने अली सरदार जाफरी थे तीसरा है गयूम नजर का तालुख हलके अर्वाब जौक सिथा चौथा है सरसेयत की उफाद देली में हुई सही जुम्रों की निशान दफी कीजिए तो इस question का सही जवाब क्या हो जाएगा आप सब नोट कर लिजेगा हमारा fourth option जो है correct हो जाएगा यानि पहला जुम्रा आपका सही हो जाएगा और तीसरा भी आपका correct हो जाएगा clear सभी को तरक्की प्रसंद अद्मी तहरी की पहली conference रेफाय आम कल्व लखनों में मुनकिद हुई पहली conference कब हुई थी तो इसे भी आप नोट कर लिजेगा 1936 में याद रखना होगा आपका इसकी सदारत किसने की थी मुईशी प्रेम चंद्रे किसने की थी भई मुईशी प्रेम चंद्रे आप नोट कर लिजेगा सरस्यद की वफाद कहां हुई तो ये भी आप नोट कर लिजेए सरस्यद के वफाद अली गड़ में हुई है देहली में नहीं हुई है सरस्यद की पैदाईश हुई 1817 इसवी में देहली में और 1898 AC में अली गढ़ में आपका इंतिकाल हुआ है अली गढ़ में आपका इंतिकाल हुआ है नोट कर लीजए गा नोट कर लिजेगा खेम जल सब्स्वेत अड़की अर्बाव जोग से ता मीजए कि इसका कियाम कब आमल में आए तो नोट कर लेजाए ए carry exam के point of physique important बोटनिट है 29 अप्रेल 1948 लाहोर में नोट कीजिए का हलके अर्बाबे दौका कियाम कब आमल में आया है 29 अप्रेल 1949 लाहोर में इसके घर पर सैद नसीर आहमत जामई के घर पर इसका प्याम आमले में आया चलिए ने इस question देख लीजिए सही जोड की निशान देही कीजिए हिंदुस्ताने लिसानियाद दास साथ जुबान अर्दू हिंदुस्ताने लिसानियाद का खाका मुकद्दमा तारिफ जुबान अर्दू अगर आफ मारे regular classes वाश कर रहे होंगे तो definitely इस question का जवाब आप दे सकते हैं तो नोट कर लीजेगा इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा हमारा third option जो है वो corrective हो जाएगा यानि हिंदुस्ताने लिसानियाद के मसन्निफ कौन है तो आपका जवाब हो जाएगा मुक्युद्दीन قाद्रिजो क्लिर है सबी को अब हम लोग बढ़ते हैं सीधे next question की तरफ जमानी एतिबार से सही तरतीब के निशान दही कीजे बहुत ऐहम कोशन है जमानी एतिबार से सही तरतीब के निशान दही कीजे पहले में देखे हाएत जावेद हुआरे खातिर अलفारूद दूसरे में है खाब बाकि है हाएत जावेद जापान चलो जापान चलो तीसरे उफशन में सफर नामा रूममिस्ड शॉशाम अलफारूद इबन बतूता के ताकभ में चौते आफशन में इस आबाद खराबे में हयात जावे साब बाकी है तो इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा नोट कीजेगा हमारा थर्ड आफशन जो है वो करेक्ट हो जाएगा यनी सफर नामा रूओं, मिस्र शाम, ये किसका सफर नामा है तो आईये अल्लामा शिवली नौमांई का है इसके बारे नोट कीजेगा 1893 में आपने ये लिखना शुरू किया और 1894 में मकामल किया नोट के लीजेगा अल्फारुक भी अल्लाम शिग्ली नॉमानी की सवानी किताब है 1908 इसके इशाहत अमल में आई है 1908 में इबन बदूता के ताकुम में ये सफर नामा है इबन इंशा का इसे भी रूट कर लिजएगा इसके इशाहत अमल में आई है 1974 क्लियर रोगे सभी को अब यहां पे देखे और भी किताब जैसे खियात जावेद के मसन्नित को ने अल्लामा शिग्ली नॉमारी नहीं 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 वई मौलाना हाली मौबारे खाति ये मौलाना अबुल कलाम आजाद की उन खुतूत का मजमुआ है जो आपने कले अहमन अगर में असीरी के दौरान हबीब रह्मान खाँ शेवानी के नाम लिखे थे ये जो मजमुआ है ये 24 खुतूत का मजमुआ है अल्फारुक या लामा शिग्ली नॉमानी की सवानी किताब है खाब बाकी है ये खुद नुशत है आढला हमसुरू की आएसे जापान चलो जापान चलो सफर नामा है अब हम लोग बढ़तें सीधे नेंस कोशन की तरफ शायर उसकी नजम के इतबार से दो जम्रे सही हैं और दो गलत हैं नजिर अक्वर अवादी शेर की तरफ खताब खौजा अलताफ सेंहाली शेर आशोग पंडित बिरिश नराइन चक्बस खाक हिन्द अल्लम अक्वाल लाले सहराई सही जम्रों की निशान दफी कीजे तो इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा नोट कर लिजेगा हमारा थर्ड आफशन जो है करिक्ट हो जाएगा तैसरा जम्रा आपका सही है और चोधा भी आपका करिक्ट है शहर की तरफ खताब ये किसका है तो ये है मौलाना खाली का नोट कर 인터פ minder मौलाना हाली की शहर आचौप किसकी नजब है तो ये नजीर अकबर आवादी की इसे भी आपनोट कर लीजेगा क्लेर होंगा सभी को बहुत ऐहन फर्वाद!... ये देखिजे शबी चलिए अब यहां पे देखिए नजीर के बारे में बात की जाती है कि सने विलादत क्या है सने उफाद क्या है ऐसी मौलाना हालिक की सने विलादत सने उफाद पंडित बिरिज नाइंच एकवस की सने विलादत सने उफाद शायर मश्रिक अल्लामा अक्माल की सने विलादत क्या है सने फाथ क्या है ये चीज़ बिलकुल आपको अच्छे से मालूम होनी चाहिए तो सबसे पहले नजीर के बारे में नजीर का नाम क्या ये भी एहम एक्जाम के लिए एक्जाम में कोशन ये बन चुका है तो नजीर का नाम है शेख वली मुहम्मद मूप लीज़ेगा शेख वली मुहमद आपकी पैदाईश होई है 1740 इसवी में दहली में और 1830 इसवी में आगरा में आपका इंतिकाल हुआ है हाली के बारे में बात की जाए तो 1837 में पानी पत में आपकी पैदाईश हुई है और 1914 में पानी पत ही में आपका इंतिकाल हुआ है चकमस के बारे में बात की जाए तो 1882 इसी में फैजाबाद में आपकी पैदाईश हुई है नोट के लिजेगा 1926 में राइबरेली रेले स्टेशन पर फालिच के हमले की वज़े से आपकी मौत हुई आप टोपिल लिजेगा अलम अकबाल के बारे में बात की जाए तो 1877 इसी में सियाल कोट में आपकी पैदाईश हुई है 1938 इसी में लाहोर में आपका इंतिकाल हुआ है आपके शेरी मजमूमें शामिल हैं बांगे दरा, बाले जिब्रील, जर्बे कलीम, और मगाने हिजाज चली नेक्स कोशन देखिए इनशाया और इनशाया निगार के सही जोल की निशान दही कीजिए चीनी शायर, मुश्टाक अहमद यूसफी, वकील साहब, अहमद जमाल पाशा, शामत आमाल, रशीद अहमद सिद्दिकी, जुनुन लतीफा, कनही अलाल कपूर इसलिए मैं बार बार आपसे कहता हूं जो आपका निसाब है उसको जरूर आप एक बार रिवाइस कर लिया करें, जो भी फैक्ट आपके पास में क्लिर होने चाहिए एक दो कोशन एक्जाम में हर बार वहां से कुशे जाते हैं, सीधा सीधा आपके निसाब से ये कोशन पूशा गया है तो इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा, आप सब नोट कर लिजएगा, हमारा दूसरा जो आप्शन है वो करेक्टर हो जाएगा यानि चेनी शैर जो है, किसका इंशाया है तो वो कनहियाOWालकपूर का है, वकिल साहब किसका है, रशीद आमर्सुद्धी का है, शामत अमाल अहमत जमाल पाशा का है, ज्लून ल्टीवा किसका है, मुश्था का है, मुश्ताबifice का है, यूसफी का है, आप सब नोट कर होगी अगर यही चीज़ आप से पुशी आती कि यहां पे जो इंशाये दिये गए हैं यह इन मसन्निफीन की किस किताब से माखूज है किस किताब से लिए गए हैं अगर यानि मसन्निफीन के नाम आपको दिये गए हैं इनके जगे पर आपको तसनिफात होती तो फिर्सकोशन का जवाब क्या होता है इसलिए यह जानना आपको जरूरी है तो चीनी शायर जो है कनेहलाल कपूर की किस किताब से माखूज है लिया गया है तो वो है संगोखिष्ट नामनोट कर लीजेगा संगोखिष्ट से ये इंशाया मजमून लिया गया है वकील साहब तो मजामीन रशीद से लिया गया है कहां से लिया गया है भी मजामीन रशीद से ऐसे ही शामत आमाल अहमद जमाल पाशा तो आहमद जमाल पाशा के गताब एक सितम इजाद तो वहां से ये लिया गया है जुमोरिय लटिफा, मुश्व, अहमद युसफी, चिराग तले produce यहां से लिया गया है लगे, चिराग तले किसकी किताब है? मुश्ताब अमद युस्फिक की सितम अजाब आहमाद जमाल पाशा मजामेन रशीद रशीद आहमाद सिद्धिकी संग खिश्ट कनहिया लाल कपूर चलिए अगला कोशन देखिए जिल में दो बेयानात दिये गे हैं जिन में से एक दावा है और एक दलील है दोनों को गोर से पढ़िए और जिल में दिये गे जवाबात में से सही जवाब की निशाद रही कीजिये दावा है खाली उर्दो के एहम सवाने निगार हैं किनकि उन्होंने खयात जावेद, यादगार गालिब और खयात साधी जैसी सवानी किताबे लिखी हैं दावा गलत है दलिल सही है ऐसे चार आपशन आपके पास में चारों को रिट कर लिजिए फिर आप मुझे बताईए इस qooshn का सही जवाब क्या हो जाएगा correct answer क्या हो जाएगा तो इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा आप सब note कर लिजिएगा हमारा answer हो जाएगा तीसरा जो option है वो correct हो जाएगा यानि दावा सही है और दलील भी सही है अब देखे हैते जावेद है यादगार गालिब है हैते साधी ही ये तीनों बहुत एहम है इन तीनों की सरे तस्नीफ क्या है वो आपको जानना जरूरी है ये चीज़े आपके जहने बिलकुल होने तीनों हाले के तस्नीफाद है किसकी वही मौलाना हाले की तो हैते जावेद जो है कब लिखी गई है तो 1901 आप नोट कर लिजेगा क्लियर है ऐसे यादगार गालिब कब लिखी गई है तो यादगार गाले 1897 खयात साधी आपने कब लिखी 1886 ते जी 1886 आप नोट कर लिजेगा ये चीज़ आप क्लियर कर लिजे नोट कर लिजे बहुत अहिम फैक्ट है चलिए अगला कुशन देखिए नाकिद और किताबों के इतिबार से सही जवाब की निशान दही कीजिए अल्ताफ से नहाली है अल्लामा शिबली नॉमानी है गोपी चंद आरंग है से ये इतिशाम हुसिन किताबे असलोब यात अमीर रिवायत और बगावत मौजने अनिसो दबीर यादगार गालिब तो इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा अफसर नोट कर लिजìएगा हमारा दूसरा जो और्षन है वो करेक्ट हो जाएगा नोट कर लिजीएगा ओप्शन यानि खोजा अलताफ सें हालिए की किताब है यादगार घालिब और अलामा शिबली नॉमानी की तस्नीफ मौजने अनिसो दबीर गोपी चन नारंग की किताब है उसलू बिया तेमीर स्यद एतशाम हुसेन की किताब है रिवायत और बगावत नोट कर लिजीगा क्लियर सभी को चले कुछ किताबों के नाम और भी मैं आपसे पुछता हूं जैसे किताब है अदब और समाज अदब और समाज के मसन्निफ कौन है जवाब देनी कोशिस कीजिए ऐसे किताब है शेयर अजम शेयर अजम के मसन्निफ कौन है ये भी आप मुझे बताएंगे इसे के साथ साथ में अदब तनकीद और असलूबियात अदबी तनकीद और उसलूबियात के मसन्निफ कोन है आप मुझे बतलाईएगा इसी के साथ साथ में मौलूद शरीफ के मसन्निफ कोन है आप जवाब दीजिएगा तो पहली अहम चीज अदब और समाज के मसन्निफ है सेद इहतशाम हुसेद नाम नोट कि लिजी अगर आप से पुछा जाए तनकीद शरीफ के मसन्निफ हैं अगर आप से पूछा जाए तनकीद शरीफ के मसन्निफ और इसे आप नोट कर लिजीगा तो इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा नोब कीजिए हमारा थार्ड आउशन यानि अल्लामा शिबली नॉमानी चले यहां के हम लोग शिबली के बारे में बात करते हैं तो आपकी सने विलादत क्या है और सने वफात क्या यह चीज़ बताईए दूसरी आहिम चीज़ आपके वालिद का नाम क्या है यह आप मुझे बताएंगे अल्लामा शिबली नॉमानी को शम्शुल उल्मा का खिताब कम मिला यह आप मुझे बतलाईएगा चले तो सबसे हैं चीज़ बोट कीज़ेगा 1857 में आजम गड़ में आपकी पैदाईश हुई है और 1914 इसवी में आजम गड़ी में आपका इंतिकाल हुआ है आपके वालिद का नाम क्या है तो शेख अबीब उल्ला आप मुझे लिज़ेगा शेख अबीब उल्ला शेख लूल्मा का खिताब आपको कम मिला है 1894 इसवी में आप नोट कर लिज़ेगा आपकी बहुत सारी हम तस्निफात हैं कुछ किताबों के नाम नोट कर लिज़े जैसे मुसल्मानों की बुज़श्चता तालीब ये किताब आपकी इसे भी नोट कर लिज़ेगा ऐसे आपकी किताब है अल्मामून आपकी किताब है अल्फारुक इसे भी आप नोट कर लिज़ेगा अल्फारुक इसे के साथ साथ में सीरत النौमान इसे भी आप नोट कर लिज़ेगा सीरत-un-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n- मौजनِ अनिसो दबीर और शियर अलजम इल्मुलकलाब यह ऐसी किताबे हैं जो एक्जाम में आपसे कई बार पुछी गई मौजनِ अनिसो दबीर जिसके जरिये से आपके जरिये उर्दु में तकाबली तनकीद की बुन्याद पड़ी चलिए अगला कुशन देखी कुर्ष्ण चंदर के अफ्सानवी मजमुएं हम वहशी हैं कौन कौन से अफ्साने शामल हैं चार आफ्ष्ण में हैं क्यों अफ्साने शामल हैं Doll का सही जवाब हो जाएगा हमारा फूर्थ आफ्ष्ण यानि लाला घसीता नाम, दिल का चराग, दूसरी मौत और अंधे क्लिर सभी को आप सब को मालूँ होगा हमवाशी क्रिशन चंद का अफसान भी मजमुआ है ये मजमुआ कब शाय हुआ है 1948 में नोट कर लिजेगा क्लिर सभी को 1948 में क्रिशन चंद के बारें बात की जाए तो नोट कीजेगा 1914 इसवी में घुजरावारा पंजाब में आपकी पैदाइश हुई है और 1977 इसवी में मुंबई में आपका इंतिफाल हुआ है आपका पहला नावल को इसा है तो आप नोट कर सकते हैं शिकस पहला नावल कोंसा है शिकस पहला अफसान भी вся कौंसा है तो वह तलिसम खयाल तो पॉदे किसका रिपोर्टाज है तो वह हो जाएगा आपका क्रिश्ट में चंद का नोट कर लेजेगा चलिए अगा कोशन देखिए जिल में अफ्सानों और उनके मसन्निफीन के नाम दर्ज हैं सही जोड की निशान बही कीजिए दो मजदूर पाले हिल की एक रात गातल की माद दो भीगी आखें मसन्निफीन के नाम में है कुर्रत अलेन हैदर प्रेम चंद अक्बाल मजीज सुहेल अजीमा बादी तो इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड आफ्सन जो है करेक्टर हो जाएगा दो मजदूर किसका अफ्साना है तो जवाब हो जाएगा सुहेल अजीमा बादी पाले हिल के एक रात ये है कुर्रत अलेन हैदर का गातल की मा ये अफसाना है मुशी प्रेंचन का दू भीगी आखें ये अफसाना है इकबाल मजीद का चलिए निस कोशन देखिए शायरी में सादगी असलियत और जोश का होना जरूरी है ये किसका ख्याल है आफशन जो आपके सामने है मुहम्मद हुसेन आजाद हैं अल्यमा शिबली दौमानी है सेद एतशाम हुसेन है अल्ताफ हुसेन खाली है तो मुझे बताईए इस कोशन का सही जवाब क्या है करेक्ता अंसर क्या है तो जवाब हो जाएगा आपका फूर्थ आफशन यानि मौलाना अल्ताफ हुसेन खाली नोट कर लिजेगा मौलाना अल्ताफ हुसेन खाली चले किताब है मुकदमा शियरो शायरी मुकदमा शियरो शायरी ये किसकी किताब है तो जवाब है मौलाना खाली ये किताब आपने कब लिखी है quarantare सो ट्रानुट इसे में नोट कर लिजे गा ट्रानुट इसे में एक और कितावे हमारी शायरी जो की मुधें मुकद्मा शेरो शायरी के रद में लिकी गई है तो हमारी शायरी किसकी किताब है तो ये मसूद हसन रिजवी अदीब मसूद हसन रिजवी अदीब की ये किताब ये इसे भी आपको याद रखना हो चलिए नेस कोशन देख लीजिए सिर्फ के इतबार से जेल में दो जुम्रे सही हैं और दो गलत हैं सही जुम्रों की निशान दही कीजिए आप मुझे बताईए इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा तो सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा फूर्थ आफशन नोट कर लिजेगा यानि पहला जुम्रा हमारा सही हो जाएगा और साथी साथ में तीसरा भी जुम्रा हमारा करिक्ट हो जाए गाए आखरी तुहफा वारदास जादे राह ये तीनों ही मुशी प्रेम चंड के अफसानवी मजमुएं हैं नोट कर लिजेगा प्रेम चंड के पत्जल की आवाज रोशिनी की रफतार शीशे का घ्र ये तीनों ही अफसानवी मजमुएं हैं कुर्रतुलैंऑ खाइदर के अब देखिए हम वहशी हैं ये करश्नुचंदर का है तीन गुंडे ये किसका है तो ये अफसानवी मजमुआ है क्रिश्नुट का शिकस्त नौवल ह जिद्धी भी आपका है चोथी का जोड़ा इसमे चोगड़ी का अफसाना है चली अगला कोशन देखिए जेल में दो जुम्रे सही हैं और दो गलत हैं सही जुम्रों की निशान दही कीजी आप मुझे बताईए इस कोशन का सही जबाब क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगे उर्दे में दो दास्तानी मसनवियों सहरल गयान और गुर्जाय नसीम को गुबल आम का शर्फ हासिल है नमर दो दास्तानी मसनवियों में गुर्जाय नसीम की खास ऐहनियत नहीं है नमर तीन मसनवी सहरल गयान इसम बामसमा है नमबर चार मीर हसन ने सिर्फ एक मसनवी सहर बयान लिखी सही जुम्रों की निशान दही क्या है तो इस कोश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा नोट कर लिजेगा हमारा थार्ड आप्शन जो है वो करेक्टर हो जाएगा तो इसके एक आर्डिंग आपका पहला जुम्रा सही हो जाएगा और साथ ही साथ में तीसरा भी जुम्रा आपका करेक्टर हो जाएगा क्लिर सभी को चलिए अगला कुश्चन दिबाकि दें कि बहुत सारे फैक्ट नहीं पर आपसे पुशी आसके जैसे एक चीज़ ही आपके मालूओने सहरल भीयान के माना क्या है यह आप मुझे बतलाएए सहरल भीयान के माना क्या है मस्लि सहरल भीयान कब लिखी गई है मस्लि सहरल भीयान किसके अहद में लिखी गई है ऐसे गुलजाय नसीम के तालुक से आप मुझे बताएंगे यह होगे तीनों फैक्ट आपको बताने हैं सहरल वियान के तालुक से गुलजाय नसीम के तालुक से बताएंगे कि मसनवी कब लिखी गई है पहली चीज़ यह इस मसनवी की पहली एशाप जो है तब आमल में आई ह दो फैक्टी यहां आप मुझे बताएंगे इनके जवाब आप देने के कोशिश कीजिएगा चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं सीधे नेक्स कोशन की परण जिल में दो जुम्रे सही हैं और दो गलत हैं सही जुम्रों की निशान दही कीजिए हिम्मत、 नजर、 हम्जा、 इश्वा वगयरा सवरस के किड़ार है सुड़ीया ड्रामा ईंदर्सवा का किड़ार है नम् nesse ड्रामा अनार कले में बक्तियार सलीम के ब़ितकल्फ दोस्ते नम्र चार जान आालम बाव औ भाग उ किड़ार है अनारकली का करदार है आप नोट कर लिजीगा जाने आलम बाव बहार का नहीं बलकि फसाने आजाएब रजब अली बेक सुरूर की दास्तान का कारेक्टर है करदार है और फसाने आजाएब जो दास्तान है कब लिखी गई है अठारा सो चौबीस में उसे भी आप जहन रशी क कर सकते हैं चलिए सबरस के बारे बात कर लेते हैं तो सबरस जो है मुलावजी की एक तमसीली दास्तान है ये दास्तान कब लिखी गई है 1635 इसमी में अब्दुल्ला कुतुब शाह की फरमाईश पर नाम नोट कर लिजेगा अब्दुल्ला कुतुब शाह की फरमाईश पर इस दास्तान में कुल कितने करदार हैं तो नोट कर लिजेगा, हमारा पहला आफशन जो है वो करेक्ट हो जाएगा यानि पहला जुम्रा आपका सही है और तीसरा भी आपका सही है कुंदन करहिया अलाकपूर का खाका तो या कुंदन खाका है रशीद अहमद सिद्धिकी का आप नोट कर लीजेगा करेक्ट कर लेंगे और ख़्वार खाकों का मजमूआ नहीं है बलकि खुतोत का मजमूआ है पुलाना अबुल्कलामा आजाद के जो उन्होंने खलमन नगर apli खांशर के धूरां लिखे थे हभीब और रह्मान खांशर्वानी के नाम यानि मक्तू ब ले कौन है हभीब और रह्मान खांशर्वान तो इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा बहुत इंपोर्टन कोशन है दूर्स जवाब है हमारा पहला आप्शन यानि तबका शौराए हिंद अब यहाँ पे चीज़ आपको जाना जरूरी ये तथक्रे किसके है जैसे पहला तथक्रा किसका है गुलशन वेखार किसका है तथक्रे हिंद किसका तथक्रा है और ऐसे गुलशन वेखार किसका है तो ये शयुफता का तथक्रा है तो ये है मुसहफी का तथक्रा और इसी के साथ साथ अपने गुलशने हिंद किसका तथक्रा है तो नोट के लिजेगा मिर्जा अली लुट्फ का ये तथक्रा है आप नोट के लिजेगा करबल का था के बारे में यहां पर झिक्राए है तो करबल का था पजल अलीखा फजली की दास्तान है आप नोट कर लिजियेगा यह किसकी फरमाईश पर आप नहीchten लिखी है तो उसे भी नोट कर लिजियेगा नवाब शर्फ अली खान नोट कर लिजएगा नवाब शर्फ अली खान की फरमाईश वाद 1732, 33 में नोट कर लिजएगा मुहम्मद शाह के अहद में देखें ये जनरल फैक्ट लोगे सुनना आपको जरूरी है नमें से कोई भी चीज़ आपको उग्जामे पुछी जा सकती है चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं सीधे नेक्स कोशन की तरफ मश्रिक से हो बेजार न मगर्ब से हजर कर फितरत का इशारा है कि शबकों से हर कर ये शिर किसकी नजम का हिस्सा है इसमारील बिल्टी जोश मलीह अबादी अलम अबाल तो तो सही जवाब हो जाएगा हमारा फूर्ट आपशन यानि शायर मश्रीक अलम अबाल अलम अबाल के किस नजम से ये शिर माखूज है तो सही जवाब हो जाएगा हमारा शौाए अमीद नोट कर लेजेगा शौाए अमीद नोट कर लेंगे शौाए अमीद ये नजब जो है अल्लाम अकबाल के किस शेरी मजमुए में शामिल है तो आप नोट कर लेंगे जर्बे कलीव अल्लाम अकबाल के किस शेरी मजमुए में शामिल है तो जवाब हो जाएगा आपका जर्बे कलीम अल्म अखबाल के चार अहम शेवी मुझमए हैं आपने नोट कर लीजिए नमबर एक आपका है बांगे दरा तर्ती भी आपको यादखने होगी बांगे दरा इसी के साथ साथ में बाले जिबरिल बाले जिब्रेल के साथ साथ में जर्वे कलीम जर्वे कलीम के साथ साथ में अर्मगाने हिजाज अब इनकी सने शाथ भी नोट के लिए कब अमल में आये हैं बागे दरा उनीस सो चौबिस बाले जिब्रेल उनीस सो पैंतिस नोट कर लिजिए जर्वे कलीम 1936 रोट कर लिजेगा अर्मगाने हिजाज 1938 रोट कर लिए जमानी इतबार से मुरतब करने के लिए ये कोश्चन आपसे एक्जाम में पूशा जा चुका है तो इसलिए हास ये फैक्ट आप के लिए इंपॉर्टन्ट है तो आज के सेशन में हमने अब तक जितने भी कोश्चन कवर किये ही और जितने भी फैक्ट आपके साथ पने डिलिवर करने की कोशिश हमने की है इसी उम्मीद के साथ में कि यह सबी फैक्ट, यह सबी कोश्चन्स आने वाले अग्जाम में आपको नए कोश्चन्स को स्वाल करने में जरूर आपकी हल्प करेंगे तो इस सेशन को इस क्लास को यहीं तर रखते हैं बिल्टिंग ले क्लास में तब तक कि ले खुदाफिज अपना ख्याल रखेगा